सबस्क्राइब आइए द रिंग थे इस शार करके रिंग्ध आइपू लेखने सब्सक्राइब फिर देए ठ यूटिए अधिंग इन धियू दून में चाहिए इन उसके इंदर हम लोगों वने एग कैंपशने हैँ जाओ यूडिटी जिसका नाम था utility, basically हमने बढ़ाता utility means power of a commodity to satisfy human wants, कोई भी चीज जो आपकी ज़रूरत को पूरा कर देगी, उसे हम economics के अदर utility कह देगे, कुछ features discuss किये थे, जैसे utility percent to percent change होता है, तो subjective concept, place to place change होता है, ethically neutral है, right or wrong में believe नहीं करता है, एक basic idea लेके चलना है अपने को, कि utility का मतलब होता है, power of a commodity to satisfy human wants, कोई भी चीज जो मेरी ज़रूरत को पूरा कर देगी, उसको मैं economics में utility को दूदा हूँ, अब after completion of features, एक expected questions हमारे examination से देखा जाए, है, favorite question रहता है, more or less, more or less, भर साल हमें ये examper कही ना कही लिखने के लिए आता है, types of utility, types of utility आप बोल सकते हो, various forms of utility आप बोल सकते हो, totally हमारे पास 6 तरीकी की utility है, सबसे तहले number one पर आएका form utility, form utility के बारे में दो aspect बोलूँगा, किसी भी चीज़का size या किसी भी चीज़का shape change करने से, carefully words पर र्यान देंगे, किसी भी चीज़का size, किसी भी चीज़का shape change कर देने से, अगर कोई utility create होती है, किसी भी चीज़का size, किसी भी चीज़का shape change कर देने से, अगर कोई utility create होती है, तो उस utility को नाम दिया जाएगा form utility, कैसे बोल सकता हो मैं, a utility is created by changing the shape, size, color of a commodity, then utility is created, it is called form utility, अब एक बहुत सुपव एग्जापल नेंगे हम लोग, एक एग्जापल हम ले सकते है, wood का, wood लगणा, shape, size change कर दो bench बन गया, furniture बन गया, cupboard बन गया, tables बन गया, chairs बन गया, और आपको utility मिल गई, वो utility मिली, जब wood ने, अपना size, shape, structure, color, etc, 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 change किया, चलना एक और example लेते हैं, बचपण अपने को मट्टी के खीलों ने से खेलते हैं, उसे खेलते हैं, उसे खेलते हैं, clay, वो clay को convert कर दिया, toys बें, और toys से बच्चे को खेलने की utility मिल दी, जब clay अपना form चेंज किया, अपना structure चेंज किया, अपना size चेंज किया, और जो utility क्रियेट हो गई, उसे हम नाम दे देंगे form utility, form utility पे दो बातों पे stress रहेगा, किसी बीचिस का size, किसी बीचिस का shape, change करने से, कि अगर कोई utility create हो जाए उसे हम नाम दे देंगे form utility. Number two, place utility. From one place to another. अब हम लोगों ने लास्ट यर OC में ऐसा पुड़ा था कि एक जहां चीजें बनती है उसे कहते है place of production और एक जहां चीजें consumed की जाती है उसे कहते है place of consumption मतलब producer से consumer का जगा चीज बनी producer के पास consume किया consumer ने तो utility producer को नहीं मिलेगी, consumer को मिलेगी और consumer को जब मिलेगी जब वो product producer से अपनी जगा चेंज करके consumer के पास आ जाएगा और जो utility create होगी उसे हम नाम दे देंगे place utility finest example भी है place utility का favorite example is transport वेलिस्टिक एग्जाम्पल पर जाते है ना due to coronavirus हमें पीपीई किट्स लगे ना starting बेग तो हमने चाइना से import किया चाइना उसका producer हम उसके consumer चाइना से पीपीई किट्स जब इंडिया आए तो अबिज नी क्या change हुआ place और हमारे medical staff को वो यूज करके जो utility मिल रही है मैं उसका नाम दे दूंगा place utility चलना और अच्छे example में जाते हम लोग for example mango ले लो mango आपके बन में रखना गेर में और आपने उसको मुंबई में consumed कर लिया with the help of what which a transport and transport services always always creates place utility because यह चीजों का change करती है यह चीजों को लेके आती है from place of production से to the place of consumption एक्जाम में फिला पाता है dash creates place utility answer will be transport ऐसा भी आता है transport creates dash utility answer will be place तो मैं क्या बोल रहा हूँ क्या यान रखना है हमको किसी भी चीज़ की जगा बदली होने की वज़े से अगर कोई utility create हो जाती है तो वैसे utility को हम लोग क्या नाम देंगे place utility number third time utility due to changes in time utility can be created और due to changes in time of utilization of product utility can be created इसके लिए हम लोगों ने पिछले साल ही 11 स्टेंडर्ड में वर्ड पढ़ा एक लास time utility को मैं connect करवाऊंगा वेर हाउस से गोडाउं जिसे हम कहते है नोर्मेली अभी हम लोग किराने की दुकान के जाते हैं तो चाबल की गोनी मोनी रहती है देखो वहाँ पर दाल अगेरा की भी गोनी रहती है क्या दुकान वाने के पास उतनी चीज़े उसने उसका बहुत सारा स्टॉक कहां पर रखा है वेर हाउस जैसे requirement आती है समय आता है वो वेर हाउस से लिकाल के आपको प्रवाइड गरदार आपको utility मिलती है उस utility को नाम देंगे time utility और हमसे एक्जामपट में चाहते हम हम लोग electronic शौक वगेरा में जाते हैं वहां देखते हैं बहुत सारे televisions है फ्रिज है washing machines है वहां पर भी ऐसी होता है आपने पसंद कर लिया हम आपको go down में से ला कर देगा product that is time utility where house क्या करता है goods को produced होने से लेकर consumption होने तब safely एक जगा पर store करके रखता है and when customer demand उसको वह product available हो जाता है और जो utility क्रियेट होती है उसे कहते है time utility तीन utility क्रियेट होगे शेट साइस चेंज करके मिलेगी तो form जगा चेंज करके मिलेगी तो place समय चेंज करके मिलेगी तो time चौते पर आते पोजेशन utility पोजेशन utility क्या होता है से हमेशा से एक चीज़ समझने आई है हमें ownership matter करती है न मेरा marker मेरी class मेरा mobile मेरा घर my car हमेशा always ownership एक आपको status दिलाती है एक आपको pride दिलाती है एक आपको satisfaction दिलाती है क्या यह चीज़ मेरी होगी जैसे आपका 10 standard का result आपका हो गया इंशालब 12 पास हो जाओगे 12 का result आपका हो गया so whenever seller sell the product mark my words seller sell the product buyer buy the product seller अपनी ownership buyer को transfer कर देता है और buyer को उस समय क्या मिलती है possession utility मतलब seller कोई product को sell करे और buyer वही product को buy करे और उससे जो utility क्रियेट हो उसका नाम आ जाए possession utility utility which is created by transferring the ownership of goods number next knowledge utility हमारे चीज़ को upgrade कर देना मने knowledge को बढ़ा देना जैसे की news channel knowledge utility create कर पर है और हमारी life का सबसे important aspect cell phones knowledge utility है computers knowledge utility है advertisement knowledge utility है इन सब चीज़ों की वज़े से कहीं न कहीं हमारा knowledge बढ़ जाता है अप्ग्रेड हो जाता है ज्यादा हो जाता है और हमारी जरूरत पुरी हो जाती है और जो utility create होती है उसका नाम आ जाता है knowledge utility नेक्स्ट आर गया हमारे पास service utility service utility को मैं क्या बरूँगा service utility वो utility है जो create होगी by providing service example doctor में आपका इलाज कर दिया doctor ने patients को utility provide किया service, chartered accountant, CA, lawyers, doctors, teachers हमारी service की वज़े से आपको जो utility मिल रहे है उसका नाम है service utility so all together how many types of utility we have six हर बार हमारी जरूरत पूरी हो रही है एक बार form change करके हो रही है place change करके हो रही है तो place utility time change करके हो रही है तो time utility ownership की वज़े से हो रही है तो possession utility knowledge से हो रही है तो knowledge utility और doctor lawyer service के हो रही है तो service utility आज हमने six types of utility complete किया अब हमारा जो next lecture होगा वो बहुत interesting से topic पे होगा उसका नाम होगा law of diminishing marginal utility as well as मुझे आपको एक और concept समझाना होगा relationship between tu and mu that is total utility and marginal utility till then stay home stay safe thank you उसका बेल जाल कंप Such